अब हमने पढ़ेंगे ग्रेपिटेशन कि उसे पहमें पढ़ेंगे हैं ग्रेपिटेशन में न्यूटन स्लॉज अब इसके बाड़े हम बताते हैं कि वो टू पॉइंट मासिस की तरह ही वार करेगा अब मालेगे इसका मासे 1 हाय और इसके बीच मैशार place Master moralityणे ऑइसकी पीच का सिंप्रेसंगी हैं ताब इसके भी साथ निकालना हाय तो आसलों वाड़िज में लेंगे इसे 2 Sponge हुआ ह्भे यह जिए सब्सक्राइब देखें कि जी जो है कि टेस्ट में कॉंस्टेंट है जिसका वैलो 6.67 इंटो बार माइनस लेविट इंटर मीटे स्कॉर पर केजी स्कॉर्ड होगा माइन देखते हैं कि जैसे एक केश्ट माश है कि उस पर दूस्टे मास कि वज़ा से कितना फोर्च करता है अब दो-धीक मास माल जिए और एक M1 मास ही हो एक M2 मास है एक M3 मास है और इसके भी का separation है R1 इसके भी इसके separation है R2 और पूसर जाएगा कि M1 की वाज़ से, M2 की वाज़ से और M3 की वाज़ से इसे कितना force कर गया है, तो इसे M1 जो है तो test mask करेगा, attract करेगा इसको इस तीलो में attraction होगा और force निकालते है छहां। दिख को औन पीसकरों यह पाहिए हं, फोर्स को यहां पे आड्श का वेक्र में जमी ओल८ात बोलाइं, रिकाल प्रों, या आड़्ालना बोलाणा है है और शाड्य के लिछक्र cities लेक्र में लेक्टर है राहिए है। निकाल लाया एक भीज़़ देंदेनानट निकालते हैं, F1 इपर तो हो जाएगा, G M1 M2 by R1 square, F2 हो जाएगा, G M1 M2, sorry, F2, G M2, और यहाँ पे test mask बेसे नहीं दालना है, तो यहाँ पे M2 होगा, यहाँ पे M2 होगा by R2 square, and F3 होगा, G M3 M2 by R3 square, यहाँ पे नर्मली लिए है, ऐसे इसको वेक्टर की टर्मली आज जाएगा, तो अब नेट फोर्स लिखना है, तो नेट फोर्स जो होता है, नेट फोर्स होता है, नेट फोर्स का जो वेक्टर सम करते हैं, आप यहाँ को, इनो का, आप उसके बार इसके हम एक्जामपल बताते हैं नेक्ट वीडियो में एक्जामपल बताएंगी अभी इतना ही याद रखें ठीक है? बाइ